है तुरू एट्स आज हम एक्स चेप्टर चेप्टर ओबर फाइब कर या इस चेप्टर के अंदर हम जो आजकल जो निया टोपिक आया हूं है क्लाउट कम्प्यूटिंग उसके बारे में रीट करेंगे तो सबसे पहले हम क्लाउट कम्प्यूटिंग की इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं देखी तो करेंगे जस्तिंग वर्ट ओल थिंग्स क्या एक वर्ट करने प्राइड के मेंख और में उसके कारी अरशचने प्रॉलिक नर्थ थिए इपक्षांट तो सबस्क्राइड करेंगे फूंद की प्रॉलिक स्वार उसके कम्प्यूटिंग आप। आप सोच़िए, अगर आपको क्या करनी है, कोई IT कमपनी क्या करनी है, सेटअप करनी है, तो आपको सबसे जाए, एक आफिस चाहिए, हार्डवेर क्या है, क्योण्फेर्स, सर्फेर्स, हार्डवेर कोолов्न करने के लिए, उसके बाद आपको राउं्ट प्रॉक, ए्लेक्टस, है पावर के लिए कूलिंग सिस्टम हो गया आई टी एक्सपर्ट चाहिए इंफरेस्ट्रक्ट्चर को जो मैनेज करने के लिए और बहुत सारे पैसे भी चाहिए कि फिर वर्क इंक्रीज अगर आपका काम भड़ गया यू नीड मौर स्पेस तो आपको T कि लिए कि इन सभी चीज़ों को खतम करने के लिए हम क्या करते हैं Cloud Computing का यूज़ करते हैं जो आज कल मेन टोपिक चला हुआ है Cloud Computing तो हम पढ़ते हैं Cloud Computing क्या होता है Cloud Computing Cloud Computing is a technology that provides resources and resources and services over the internet करें Cloud Computing एक ऐसी technology हो रही है जो internet के उपर आपको क्या कर रही है resources भी provide करेंगी और service भी provide करेंगी करें resources में क्या क्या आता है resources जैसे की email messages, schedules, music, photos, videos, games, websites, programs, web apps, servers, storage and more यह सब तो क्या है resources services क्या provide करते हैं services में क्या क्या include करते हैं हम कोई भी software को access कर सकते हैं files को store कर सकते हैं online करें instead of accessing these resources and services locally on your computer you access them on cloud करेंगी अपने computer पे access करने की बजाए हम क्या कर सेने online cloud के उपर क्या कर सकते हैं for example क्या एक्सेस करते हैं some users use cloud storage instead of storing data locally on hard drive or other media क्या जैसे for example क्या रही कुछ लोग क्या करते हैं users क्या करते हैं अपने data को अपने computer पे save करने के बजाए क्या करते हैं cloud के उपर save करके रखते हैं जिससे क्या होता है उनका storage जो है computer का बच जाता है क्या है cloud storage and internet service that provides storage facility to computer user क्या है जो cloud storage क्या होता है storage facility होती है internet service के उपर जो प्रवाइड किया थे computer user को कुछ भी store करने के लिए internet के उपर some of these sources and services are free क्या है कुछ इन मेंसे कुछ services तो क्या होती है free होती है और कुछ क्या होती है पेड होती है तो आपको सिर्फ उसी चीज़ का pay करना पड़ेगा जो आप actually use कर रहे हैं इसका result क्या है as a result you need make large investment in equipment on staff to spot it क्या है कि इसका result क्या हुआ आप जो staff के उपर इतना पैसा लगा रहे थे वह आपको नहीं लगाना पड़ेगा क्या है कि people are choosing cloud computing for a variety of reasons क्या है कि जो हम cloud computing choose करते हैं उसके कुछ reasons हैं सबसे पहला तो है accessibility तो accessibility क्या है data and applications are available worldwide from any computer or device within an internet connection क्या है कि इसके उपर जो भी data को store करेंगे या software store करेंगे वह आप कहीं पे भी किसी भी time बैटके उसको access करते हैं पूरे world के अंदर cost saving second thing है कि आपका जो software का या high end hardware का जो क्या था cost था सारा का सारा इससे क्या होता है use save हो जाता है space saving अगली चीज क्या है कि आपका space to save हो जाएगा सब कुछ क्या हो गया cloud server के उपर save होगा तो आपका space जो है वो बच जाएगा scalability scalability के प्रवाइड एक प्रवाइड इंक्रीज कंप्यूटिं रिक्वार्मेंट्स आपनी requirements क्या कर सकते हैं computing की requirement जो भी है उसकी coding अपनी नीट्स को बढ़ा या गटास सकते हैं इसके अंदर उसके बाद है advantages of cloud computing तो इसके देखी बहुत सारी cloud computing की advantages सबसे बहुत करें कि it is probably the most efficient method to use maintain and upgrade it eliminates the capital expenses of buying hardware and software and other infrastructure कर रहा है कि यह क्या most cost efficient है इसमें पैसा जादा नहीं लगता हमारे capitals हैं कुछ भी hardware software को हम buy करना पड़ता है infrastructure के लिए वो बच जाता है it allows user to get large storage capacity for storing information क्या रहा है कि इसमें क्या होता है हम जितना मर्जी large storage store करके रख सते information को it allows user to access files on the internet from any computer internet access क्या रहा है यह जुरू ही नहीं कि इस computer से हमने उसको save कि था उसी computer पे बैटके वो पे बैट जाहिए सिर्फ internet connection होना चाहिए और आप क्या कर सकते हैं उस file को open कर सकते हैं users can allow other to access their files on the internet so that others can listen to an audio file watch a video view a photo क्या रहा है कि मान लीजिए अगर आप किसी और को चाते हैं कि वह आपकी file को open कर सकते है वीडियो को देख सके तो आपको सिर्फ क्या देना अपना ID पासपर्ट उसे प्रवाइड करना है वह internet चलाएगा और ID पासपर्ट डालेगा और क्या कर सकेगा उसको देख सकेगा it makes data back easier and less expensive करे इसमें क्या होते हैं data backup भी बना सकते हैं जो बहुत कम क्या होते हैं expensive होते है it allows user to view time critical data and images immediately while away from main office or location क्या रहे कि इसमें क्या कर सकते हैं it allows user to view time critical data और images क्या रहे कि जो time critical data और images होते हैं उनको हम अगर दूर है x-ray वगएर हैं उनको अगर हमने send करना है अपनी office और location से दूर जगा पे तो वह भी हम डॉक्टर वगएरा को दिखा सकते हैं जो कोई दूसरे hospital में हैं या कोई home office से दूर हैं या vacations पे उनको भी it provides up to date versions of software as well as upgrades or to server and computer processing power क्या रहे कि यह करते हैं up to date software provide करते हैं जिससे हमारे क्या होते हैं servers क्याते हैं upgrades रहते हैं आगे service provider क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होता है is an internet technology that provides service to a computer user क्लाउड कंप्यूटर के एक internet technology है हमारे computer users को क्या service provide करती है there are service providers that provide various type of service for free or charge fee क्या है कि बहुत सारी services है इसके अदर storage वगएरा की free of cost भी हैं कई service के पैसे भी लगते हैं many organization like amazon web services google cloud platform and microsoft as you have started implementing cloud services like storage network hardware and software क्या है यह बहुत सारी organization है जिनके नाम मैंने भी आपको बताए हैं इन्होंने क्या किया है अभी cloud service का use करने start किया है storage के लिए network के लिए hardware के लिए और software के लिए करे कि user does not have storage और पर user की personal computer के पर storage नहीं है तो वह क्या कर सकता है cloud का use कर सकता है storage के लिए उसको utilize कर सकता है the same type of services provided by flickr.com इस तरह की service flickr.com के दौरा भी यूज की आती है वहां पे हम क्या कर सकते हैं अपनी photos वगएरा को upload कर सकते हैं वहां पे हमें क्या करता है ID password बनाना पड़ता है उसके बाद हम उसको कभी भी क्या कर सकते है open कर सकते हैं उसके लाबा google docs का आपने नाम सुना होगा जिसको आप mainly online document create करने upload करने के लिए use करते हैं save करके रखने लिए google drive का नाम सुना होगा जहां पे हम अपना जो वरक online store करके रखते हैं cloud के उपर का इस टाइप सब्सक्राइब लेवल होंदा cloud अगे characteristics of cloud computing तो characteristics पढ़ते हैं cloud computing की क्या क्या है using cloud computing an organization can run its application on a shared data center cloud computing के use करके कोई भी organization क्या करती है अपने data को क्या करती है applications को shared data center पे डाल देती है to use an application that run on the cloud all the needs to be done in login with the username and password इसमें सबसे पहला कहा है on divine self-service that the users are able to get the cloud computing resources for almost any type of workload on demand and without requiring human interaction mostly done through a web-based self-service portal this eliminate the traditional need of IT expert to manage these resources with a cloud app you just open a browser login and login and start working with an e-commerce business and you are running your business with your four servers if you have any e-commerce business this resource which you have to do when you have to do this resource which you have to do भी पैसा नहीं लगेगा आगे पे पर यूज करें कि लाउड कंप्यूटर ये कंप्यूटर रिसोर्स और मैजर्ड और यूज करें कि रिसोर्स पूलिंग क्लाउड प्रवाइडर तू पूल लल्ग सकेट भी रिसोर्स तू सर्व मल्टिपल क्लाउड कंजूमर करें क्शूर्ड क्छ पर पूल करती है क्लाउड प्रॉडर को लाइडर को कि वह तो यूज कर सकते हैं cloud का यूज करके हमने क्या किया the cloud enables many user to enter and use data within the particular software host in the cloud at the same time for any location at the anytime तो यह क्लाउड क्या करता है enables करता है many users को same time पे आप data को एंटर कर सकते हैं किसी भी location से किसी भी time यह feature क्या है multiple business offices और sale team के लिए क्या बड़ा attractive है वो office से बाहर रहके उसको भी यूज कर सकते हैं आगे types of cloud तो देखिए clouds के type कौन को से हैं सबसे पहला जो type है वह private cloud नाम से पता चल रहा है जो privately किसी organization के लिए यूज किया जाता है उससे क्या कहते है private cloud कहते हैं क्या रहा कि this is protected by security to have barrier against the outside तो क्या रहा कि यह secure होता है क्योंकि इसमें outside the organization यूज नहीं कर सकते पब्लिक cloud अब पब्लिक cloud क्या है यह क्या है किसी भी special organization के लिए यूज नहीं किया जाता है जो service प्रवाइड की जाती है वो किसी भी organization या individual के द्वारा access की जाती है hybrid cloud अब hybrid cloud जो होते हैं वो क्या होते है mainly यूज कियाते हैं desktop के ओपर mainly क्या होता है combination होता है कि इसका private और public cloud क community cloud अब community cloud क्या होते है जो अलग अलग groups होते है community होते है common interest के लोग होते हैं उनके लिए use में आता है यह अगे service of cloud computing तो service क्या क्या है cloud computing की देखिए cloud computing services are based on pay as you go model क्याइं की cloud computing की जो service इस इस मोडल पर डिपेंड है, pay as you go, consumers and organization relay on cloud computing service to manage IT infrastructure, करेंक जो consumers या organizations हैं, वो mainly cloud services को manage करते हैं, IT infrastructure जो कौन कौन से एक तो है, इनका infrastructures as a service, जिसको IaaS कहते हैं, दूसरा है इसका software as a service, जिसको SAAS कहते हैं, और तीसरा है, platform as a service, जिसको PaaS कहते हैं, तो सबसे बढ़े हम पढ़ते हैं, infrastructure as a service, करेंकि IaaS provide IT infrastructure like service, storage, network, operating systems over the internet on pay as you go basis, करेंकि यह क्या करते हैं, आपको service, जो हैं mainly infrastructure प्रवाइड करते हैं, इसमें storage आ जाएगा, नेक्टवर्क आ जाएगा, operating system आ जाएगा, internet के उपर, जो आपका pay के हिसाब से इसमें बनता है, it is the most flexible cloud computing model and allows companies to scale storage processing power and bandwidth up or down as needed, करें इसमें क्या होता है, जो cloud computing model जो होता है, वो company को allows करता है, कि आपको कितना storage करना है, processing power कितनी होनी चाहिए, या bandwidth क्या चाहिए, वो आपकी need के according up or down होती है, for example, a retailer may need to increase these capabilities to accommodate additional traffic to their website during holiday shopping season, when the season ends, retailer can easily reduce the settings, इसके example से बतार कहें कि, अगर मान लीजिए holiday season चल रहा है तो, एक hotel की website है, उसके ओपर automatically ज्यादा लोग आएंगे traffic ज्यादा होगा, तो वो क्या करेगा अपने server को increase कर लेगा, जिससे उसकी speed के ओपर फरक नहीं पड़ेगा, और जैसे ही holidays खतम होई तो उसका traffic कम हो जाएगा, तो वो उसको decrease कर सकता है, वो उस टाइम पर उसके पैसे नहीं लगेंगे, आगे software as a service, क्या रहा है कि, method for delivering software application over the internet on demand है, typically होने subscription basis, user connect to the application over the internet, usually through web browser on their phone, tablet or PC, क्या रहा है कि, इस method में क्या होता है, जिस software application होती है internet के ओपर, उनके demand के base पे क्या कियाता है, या subscription base पे क्या किया है, या यूजर क्या करता है application के ओपर क्या करता है, connect करता है internet के थूँ या और web browser के थूँ या अपने phone या tablet के थूँ और उसको access करता है, आगे platform as a service, इसको कहता है PAS, क्या रहा है कि PAS provides a cloud platforms and allows developer to create, test and run their program website, web app, etc. without having to purchase the hardware and software, अब इसमें क्या होता है platform as a service में क्या होता है, वो क्या करते है platform create करते हैं, जिसमें वो test करते हैं, अपने program को run करते हैं, website को या web app को run करते हैं, पीना किसी खरीदे उन्हें hardware software को इसके उपर वोर निकल लेते हैं, तो आज बच्चों हम इतना ही करेंगे, बाकी का हम next part के अंदर करेंगे, आपने क्या करना है, इसको अच्छे से read करना है, अच्छे से read करने के बाद इसको अच्छे से ध्यान में रखना है, क्लाउड कम्प्यूटिंग क्या होती है, इसके advantage के हैं, disadvantage के हैं, और आपका जो exam होगा, October के अंदर जो half yearly का उसमें पहले चार lesson आएंगे, तो आप उसकी मैंने आपको third और fourth lesson की, आपको notes भेजे हुए हैं, जो question answer और book work है, वो भी आप अपने, जो questions हैं वो तो notebook में कर लिजेगा और जो book work है, वो book में कर लिजेगा, और इस lesson को भी हम complete करने के बाद मैं आपको notes send कर दूँगा, thank you.